अब पेशे गुड मॉनिंग जेन के कि अब दो काम मॉनिंग के एंज मॉनिधनियो कि अब एंदू उल के लिएारा Northern कि अब आएना की लिए लुड का सोल ऑपिखे लुड मैं हो गो इंद। कि अब एंद। कि अब दो वएशे ऑना मॉनिधन प्रश्राइब नियुक्त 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 प्रश्राइब नियुक्त नियुक्त लेकिन हम अल्ला ताला से ये दौा करेंगे कि हमें और एक जुमा नसीब हो क्योंकि माहِ रमदान का जुमा रह्मते ही रह्मते ही रह्मते ही बरकते ही बरकते लेकर आता है ویسے بھی جمعہ کے دن کو ہپتے کے دنوں کا سردار کہا جاتا ہے اور ماہ رمضان میں جمعہ نصیب ہو ما شاءاللہ کیا کہنے تو ماہ رمضان ویسے بھی جب ہم بات کرتے ہیں ثواب کمانے کی بات جب ہوتی ہے اچھے کام کرنے کی جب بات ہوتی ہے ایک ثواب کی جگہ آپ کو ستر ثواب ملیں گے آپ نے کوئی اچھا کام کیا عام دنوں میں اس کے لئے آپ کو ایک ثواب ملے گا لیکن اگر ماہ رمضان میں آپ کرتے ہیں तो उसके जो सवाब है वो सत्तर गुना बढ़ जाते हैं तो परवर्दिगार से हम यही दुआ करेंगे कि ज़्याद से ज़्यादा नेकिया करने की हमें तौफिक अता करें यहां माहरमदान के दराना और माहरमदान के बाद भी क्योंकि यह एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है इसमें जो कुछ हम करते हैं उसको हमें पूरी जिंदगी फिर अपनाना है साल के बाकी महीनों मैं भी अपनाना है अच्छा आज की दिन के और एक एहमियत है ये देखे जब हम हिंदोस्तान की बात करते हैं हिंदोस्तान मजभी एतबार से भी काफी रंगा-रंगी है इस मुलक में और ये एक ऐसी खुबी है जिस खुबी के लिए हिंदोस्तान का नाम पुरी दुनिया में मशुर मारूफ है जहा हम माहِ رम्दान का खकर कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं मसलिम अकाइद की वहीं आज हिंदोस्तान में और एक दिन बहुत ही जोशु खरोड दो हरा है आज बेसाखी का तहवार है और जो सिक दर्म के साथ वाबस्ता हमारे दोस्ते हैं इस प्रोग्राम का मतवातर देखते हैं उन्हें आज के दिन की बहुत बहुत मबारक बात सिख दर्म के एहम तरीन तहवारों में बेसाखी का तहवार है इसका अपना एक मजभी पसिमनजर है तहजीबी पसिमनजर है समाजी पसिमनजर है उस बारे में हम प्रोग्राम में आगे बात करेंगे लेकिन हाँ ये तो जरूर बनता है कि हम अपने सिख ब्रादरी के साथ तालुक रखने वारे दोस्तों को एक दफ़ा फिर इस दिन की बहुत बहुत मुबार्ट बादी देते हैं आज के दिन की और एक एहमियत है बलकि और दो एहमियत हैं उनके बारे में भी आगे बात करेंगे लेकर पहले मैं आपको बता दूँ कि आज के शमारे में मेरे साथ रहेंगी शरीक मिजबान हमारा शर्फी असलामुले कूरे में बलकि शीक आप तो मैं चाहूंगा कि जो आज के दिन की और एक एहमियत है उस एहमियत के तालुक से आप बात करें बिकज बिंग लॉस्टूरेंट आप इस हवाले से हमें ज्यादा बेहतर तरीके से आगा कर पाएंगी जी, of course, you are an Indian citizen as well, you could be knowing about it now. जी, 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 अम्बीत कर जैनती है आज. जी, विल्बल सही. असलाम अलेकुम, खुशाम अदीद, आप सभी का आपकी अपने मनपसंद प्रोग्राम, Good Morning JNK मैं एक बार फिर से करते हैं. जी, जी, सही. अजहर बता चुके है कि आज, डॉक्टर अम्बेत कर साहब की जैनती है. इसमें मैं मजीद एड़ करना चाहती हूँ, अजहर, कि आज ही के दिन, 14 एपरिल को 1891 में मधिया प्रदेश में उनका जनम हुआ था. वो ना सिर्फ हमारे देश के बल की पूरी दुनिया के लीजर रह चुके है, उन्हें चीफ आर्किटेक्ट या फादर आफ इंजिन कॉन्स्टिटूशन भी कहा जाता है. इसके पीछे ये रीजन है, नाजरीन की वो ड्राफ्टिंग कमीटी के चियर्मैन भी रह चुके है, और कॉलम्बिया यूनिवर्सिटी की तरफ से एक सर्वी की गई थी, जिसके हिसाब से ये पता चला कि डॉक्टर अंबेत कर जी जो थे, वो दुनिया के नंबर वन स्कॉलर डिक्लियर किये गए. मजीद भारत रतन एवाट से भी उन्हें नावाजा गया उन्नी सो नबे में और वो आज़ाद भारत के पहले लाउ मिनिस्टर भी रह चुके है. जी जी, और हमें आपके जो ये इस हवाले से इन्फरमिशन है, हमारे से शेयर कर रही हैं, इसके लिए हम बड़े श्कुल कुजार हैं आपके. लेकिन चुके आज मेहमान का हमने इंतखाब किया है, उनसे हमें बहुत सारी जानकारिया हासल करनी है, अगर आपने सारी जानकारिया पहले ही दे दी, तो ऐसा नहों कि फिर इरिल्वेंट हो जाया है हमारे गयस, हला कि उनका बड़ा अपना कंट्रिबुशन है इस फिल्ड के बाद जो प्रोग्राम के पहली सौगात हैं, वो हम मिल जुल कर देखेंगे, उससे मुस्तफीद होंगे, अब मैं चाहूंगा कि हम अपडेट्स फटा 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 अपने नाजरीन ते पहुंचाएं और उसके बड़ अपने महमान से मुलाकत करा है अपने नाजरीन आप को बताना चाहेंगी कि आज स्रीनगर का मौसम खुशखी रहेगा, वही अगर दर जहरारत की बात की जाए तो जाद से ज़्यादा चोब 20 डिगरी सेल्शियस और कम से कम 9 डिगरी सेल्शियस रहने की तवक्षा है, जमू में जाद से ज्यादा 37 और कम से कम 22 डिगरी सेल्श रहने की तवक्ता शेहराओं के हवाल से भी बताते चले कि आज नैशनल हाईवे 44 पर बड़ी गाड़ियों को नवी पैनल से जमू जाने की इजाज़त दी गई गई है और SSG रोड पर सिरीनगर से कारगल जाने की इजाज़त छोटी गाड़ियों को मिली है मज़ीद इतलाद के लिए आप दिये वे नमराद से राबिदा कर सकते हैं अच्छा मैं आज दिनके हवाले से बात कर रहा था आज दिनकी एहमियत क्या है उस तालुक से कुछ बाते आपके साथ शेयर हुई आज से और एक बहुती ऐहम हथा जो है उसका आगास हो रहा है मुल्क भर में वहाँ फायर सर्विस वीक याने आज से लेकर इस महीने की 20 तारीख से 20 तारीख तक पुरे मुलक में Fire Services Week मनाया जाएगा बन्यादी मकसद इस हबते का मनाने का ये है कि आम लोगों में बेदारी पैदा की जाए कि आग की जो वारदाते पेश आती है कम से कम कैसे की जा सकती है और आग की वारदातों में जो माली नुकसान होता है जानी नुकसान होता है उसको मिनिमाईज कैसे किया जाए और माटियर्स डे के तोर पर भी इस दिन को मनाया जाता है क्योंकि अपनी जानु का नजराना पेश करने वाले वो फायर में जो किसी चीज़ की परवाने करते हुए अपने आपकी परवाने करते हुए कूद जाते हैं आग में ताकि जो आम लोग हैं वो सेफ रहें लृषा लृषार को बाद दयों किने अजकर ने वो फायर में पर अब रहरे को लो बादियर्स डीन करते हैं अचार। उसका इस्तमाल करके आम लोगों को मुक्तलिफ बीमारियों के हवाले से या खासकर एथियात के हवाले से उनको आगा करें तो मैं अपने आज के महमान के तालब से अर्ज कर रहा था कि सोचल मीडिया पर बड़े एक्टिव हैं बड़े स्मार्ट एडवोकेट हैं माशाला से और ये जो अपना काम है बखोबी जानते हैं इसे बखोबी निबाते हैं इनका अपना एक कंट्रिबुशन ने इस फिल्ल में हमारे आज के महमाने सज़ाद एमिर फॉर्मर डिप्टी एडवोकेट जनरल हाई कोड़ जेन के साथित की बात है कि महर रमजान में आपके साथ मुलाकात हो रही हैं रमजान नहीं होता तो आप इस वक्त नमकीन चायबी नोश फरमा रहे होते हैं तो सजाद साहब इसे कबल कि हम कुछ बातें आपकी जात के हवाले से करें हाला कि आज़ ज़दा गुंजाईश है नहीं आज हम बड़ी और एक एहम शक्सियत के हवाले से बात करने जा रहे हैं जिनके हम मरहुनी मिनत है पूरी कौम उनकी मरहुनी मिनत है उन पर हम बात करेंगे उनके कमालात और उनके कंट्रिबूशन के हवाले से बात करेंगे मैं चाहूंगा कि आज हम एक साथ मुस्तफीद ह जाएं ये जो बाबरकत महीना चल रहा है तो साधत हासल करें नाते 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 अशार गसकना सुभी के वावो मदीनस संनी शाहिदीनस नहना मयून जू मुश्तागूमत तो वन्धन मरकद सुल्टानि दीनस सब्सक्राइब आशिकना सरदार सुनु उमती आशिकनु छुना सब्सक्राइब आशिकना सरदार सुनु उमती आशिकनु छुना सब्सक्राइब आशिकना सुनु उमती आशिकनु छुना तो हाया सीं तरी फचनी थे दिशान जे नून बेकाँ तो हाया सीं तरी फचनी थे दिशान जे नून बेकाँ आव सब्सक्राइब आशिकनु उमती आशिकनु छुना सब्सक्राइब आशिकनु उमती आशिकनु छुना सब्सक्राइब आशिकनु उमती आशिकनु उमती आशिकनु उमती आशिकनु छुना सब्सक्राइब आशिकनु उमती आशिकनु उमती आशिकनु उमती आशिकनु उमती आशिकनु उमती आशिकनु उमती आशिकनु छुना सेधाय तुन उमती आशिकन मुल्चुन आग या रसूली मिचुन फर्मान मौनुई पजिपर्च मजबाग जन तस्ताग मै इर्फानुक प्याला चुनुई उमती आशिकन मुल्चुन आग या रसूल चुकना सरदार सुनुई उमती आशिकन मुल्चुन आग वेल्कुन बैक आप देखरें अपना मनपसंद प्रोग्राम गुज मौनिंग जे एंज के नाजरीन हज़रत मुहमद सुल्ला लुछ वसल्म फर्माते हैं कि जो शक्स फजर की नमाज पढ़ने के बाद अल्ला ताला की रजा के लिए सूर यासीन की तिलावत करता है उस दिन उसके सारी काम अल्ला ताला की जिम्मे खैर अभी आप सुन रहे थे नात शरीफ आदल एहमद की आवाज में और आज हमारे साथ प्रोग्रेम में जुड़े हुए है एड़ोकेर सजाद एहमद मीड साहब सजाद साहब सबसे पहले तो आप से हम यही जाना चाहेंगी कि आपकी जो इप्तिदाई तालीम है वो आपने कहां से हासिल की है और आपने कानून को ही क्यों चुना अपने लिए कि बिसकली मेरी इतिदाई तालीम तेंडल बिसको स्कूल जैसा क्या जाते हैं वहां से होते हैं उसके बाद I was interested in मैं पोस्क्राइज़एशन बाटनी में करना चाहता था तो बारहाल तगदीर के कुछ अलगी भैसले होते हैं तो कानून में मैं बाइचान सा किया ओके नॉट बच्वाइशन अच्छा लेकिन जूही हम कानून में एज उनिवर्स्टी स्टूड़ ओपन मेरिट में तो उसके बाद ठान लिया कि अब जिन्दगी में यहीं करना है कोई और चीज की चाह नहीं रही और काफी हद तक माबाप की दूआ की वज़ा से थोड़ा बहुत आगे बड़े और फिर हमारे उस्ताद मुहतरम मुष्टाक मधदुमी साब बहुत बड़ा नाम एकसिव लाग उनके साथ बहुत देर तक तक च्रीपन छे साल तक उनके सा वालदान की दौाओं के वाज़ा से, दोस्तों की दौाओं के वाज़ा से, तो आगे बढ़ते रहे, अभी हमारे साथ आठ दस लोग जड़े हुए हैं, अपनी में करम हैं, तो चल रहा है, माशाआलला, जिन्दगी में सबसे एहम चीज और सबसे बड़ी दौलत इनसान को य हो, लेकर अगर इत्मनान नहीं है, तो मुझे लगता है कुछ नहीं है, तो उस मामले में अलहमदोरिल्ला परवर्दिकार ने आपको नवाज़ा है इत्मनान से, इसमें कोई दोर आए नहीं है, आपके जो अपनी कंट्रिबूशन्स हैं, उन कंट्रिबूशन्स के हवाले स भी बहुत सारी बाते करने लाइक है, लेकिन चुकि आज का दिन जो है, ये खुशी का दिन है, कि आज हम एक ऐसी शख्शियत को याद कर रहे हैं, जिनके हमरोने मिनत है, जिनका बहुत सारा कंट्रिबूशन्स है, जब हम आई ने हिंद के हावाले से बात करते हैं, तो हम बात करें आज के दिन जिस शक्सियत को हम याद कर रहे हैं सबसे पहले उनके बच्पन की बात करें कि उनकी तर्बियत तालीम किस माहूल में उन्होंने हासल की और क्या बच्पन से ही ये लग रहा था जो उनके साथी है जोनोंने फिर अपने ख्यालात उनके बारे में कहीं ल तो फोज में रहने के बावजूद हिंदुस्तान में एक concept of untouchability जो अभी भी बहुत सारे रियासतों में है तो उसके बावजूद उनके वालत साब ने उनको schooling दी जो उस वक्त बहुत बड़ी बात थी एक untouchable को school में जाना है उसके बाद बाबा साब बहुत ही जहीं तरीन student र graduation करके scholarship पर वो बाहर गए तो उन्होंने law to Cambridge से किया उसके बाद London School of Economics से है उन्होंने PhD की economics में और मज़े की बात ये है कि आमर्त सेन जो कि Nobel Prize winner है उन्होंने अपनी किताब में लिखा है कि अगर मैं अपनी economic studies को किसी के dedicate करों या किसी को बोलो कि ये मेरे उस्ताद है वालद है तो वो हमारे बाबा साब अमबेद करों तो बाबा साब अमबेद कर पहले दिन से ही reformist थे एक crusader थे कि हमें जी ये चीज़ करनी है especially untouchability woman rights schedule का schedule tribe जो आप आज constitution में देखते हैं एक बाबा साब की ही देन है तो अगर हम constitution की बात करें तो ये ज्यादा मुतासर है जो हंदुस्तान का आइन है मुतासर है फ्रेंच constitution से आइरलेंड के constitution से, USSR के या US से बहुत सारी चीज़े बहुत सारे constitution से उठा गया अगर बाबा साब की बात करें तो उन्होंने हिंदुस्तान के society को देखकर तो उनको पता था कि हमारे society में पहले तो male dominated society है उसके बाद कास्टिजम इतना है हमारी political parties भी उस time based on caste थे तो lower caste को कुवे में जाने नहीं देते थे मंदर में जाने नहीं नहीं देते थे तो आज के दोर में भी अगर देखा जाए very recently just few days back a public interest litigation madras high court में हुई कि बाबा सहब का जो आज का तारिक पैदाईश है और एक मंदर में एक function है वो एक साथ न किया जाए तो madras high court came strongly उन्होंने बोला आज की date में इतने साल हो गए अभी भी हम ये mind thought रखते हैं कि बाबा सहब को आप अभी भी दलित मानते हैं और उनको बोलते हैं उनका तो आप देख सकते हैं बाबा सहाब के contributions हम आगे बताते रहेंगे लेकिन बाबा सहाब पहले सही जहीं तरीन और बाबा सहाब की मैं तो कश्मीर में बोलूंगा मिनत है पूरे हिंदुस्तान पर कि उन्होंने इतना अच्छा कॉन अच्छा चीज क्या लगता है उन्होंने कहा दिर जाएं अर्टिकल 32 अर्टिकल 32 डिल्स वित रिट्स डिरेक्टी तुट अब हिंदुस्तान के किसी भी शक्स को इतना हक दिया कि वो तालुक का तैसील के कोट में नहीं जाकर सीधे सुप्रीम कोट में जाकर ये महानता थी ये ग्रेटनेस थी बाबा साब किसी की पढ़ाई कर रहे हैं लेक Hispan कि इंटरस्ट किर हूर भी होता है तो इनके बारे में थोड़ सा हमें आगा करें जो आपके बढ़ा है onka कि इंटरस्ट किस चीज़ में रहा है इनका तालुक Kenneth के दौर बाबा सहब ने ही कुछ कमेटीज में हिस्सा लेकर जो इंडियन बैंक है उसको तश्कील दिया जो बाद में आकर रिजर्व बैंक अफिंडिया बाबा सहब की टेक्जेशन पॉलिसी लैंड रिफॉर्म पॉलिसी पहले से इतनी स्ट्रॉंग थी कि वो चाहते थे कि हंदुस् अगर देखा जाए तो बाबा सहब ने पड़ाई के वक्त से ही पार्टीज क्रियेट करना शुरू किया क्यूंकि उस वक्त हिंडुस्तान के कबजे में था तो उन्होंने एक लेबर पार्टी का तश्कील दिया जो आगे जाकर बहुत बड़ी पार्टी बनी और महराष्ट में 17 सीटो में 15 सीटे उन्होंने ली तो उन्होंका बहुत ही कंट्रिबूशन रहा है नोट अनली इन कॉनस्टिटूशन बट इन फैनांस इन अपलिफ्मेंट अफ लोवर मिडिल क्लास और अस्पेशली जब उन्होंने पोस्ट इंडिपेंडेंस उन्होंने जो से फिर 1950 में वो एडाप्ट किया गया तो उसमें बड़ा ही कंट्रिबूशन रहा है वंडर्फॉल जी आप अभी जिकर कर रहे थे विमन राइट्स के हवाले से हमने देखा कि पुराने जमाने में आवरतों के खिलाफ काफी तशदुद होता था तो बाबा साहिब जो बाप स्ट्रिबूशन बड़ा जाता है तो अगर देखा जाए तो हिंदुट ने अगर टेखा जाए तो हिंदुस्तान में अमेल डोमिने तो साइटी थी और कुछ हद तक अब लेकिन इस बिकास अवर्फाट इस बिकास अवे स्टूशन ने ने डाले ताकि एक आवरत को एक मुकाम दिया जा, not only that, financial aspects में उन्होंने जो ड्राफ्ट बिल्स थी, उसमें उन्होंने आउरतों को भी मदू किया, जो आपके कितने मसाइल है, आप क्या क्या मसाइल है, तो बाकी जो कवानीन बने थे, because constitution is the grand norm, constitution basic है, जिससे बाकी कानून बनते हैं, जब तक constitution में लड़क से बड़ा contribution है, जादा साब, अच्छा, जार सी बात है, हमने देखा है, हमने पढ़ा है, हमने सुना है इस बारे में, इस अजीम शख्सियत के जो कारणामे हैं, वो निसाब में भी किसी topic के जरिये बच्चों को पढ़ाया जाता है, लेकिन आप नहीं समझते कि आज के जाते हैं अपनी राह से, तो ऐसी शख्सियात को role model बना कर उनका जो जिन्दगी में करना रहा है, या जो उनके contributions रहे हैं, उसको फालो करें, और तरगीब दे नौजवानों को, कि ये हमारे असलाफ रहे हैं, ये हमारे leaders रहे हैं, इनके foot steps को फालो करें, तेकिए internationally and nationally both, उनक पूरी जो जिन्दगी है, वो मशल रहा है, जैसा बताया किया है, not only that, जो आजकल on the basis of, चाहे हैं आप religion बोलो, कास्ट बोलो, या creed बोलो, जो चीज़े हो रही है, पूरे मुल्ट में, पूरे दुनिया में हो रहे हैं, एक negative evolution हो रहा है, अगर हम दादा सहब की true teachings को मद क्योंकि उनकी जो teachings है, सबसे बड़ी बात है, वो equality में believe करते हैं, मसावत में वो कहते हैं कि जिन्दगी में जो भी इनसान यहां पर दुनिया में आया, वो बिलकुल यकसां आया, अब हमने कास्ट बनाया, कश्मीर में भी to some extent अगर देखा जाए, तो मैं कहूंगा, जी मैं सेद हूं, मैं जी कादरी हूं, मैं जी मुस्ती हूं, अब मैं इसके साथ बात नहीं करूंगा, इसके साथ उठूंगा, बैठूंगा, नहीं है, लेकिन यहां पर degree of that discrimination बहुत कम है, as compared अगर हम हिंदुस्तान में देखे, हिंदुस्तान के बाकिर रियासत में, वहां पर तो क अबेद कर साभ हैं, वहां पर तो उनका एक खूब था, कि हिंदुस्तान में यह चीजे नहीं हो, हिंदुस्तान एक अच्छा मुल्क, बिकास हिंदुस्तान इस a mixture of so many cultures, religion, ethos, so हिंदुस्तान की सबसे अच्छी बात यही है, से किलरिजम, यहां यहां, नहीं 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 इ तक नहीं पोँचे हैं, जिस मुकाम तक अम्बेद दक्रा साब ने हमें तालीम दी, जिसके लिए उनको नोबल भारत रतन अवाड दिया गया, दो आफ लेट लेकिन दिया गया, और 1991 से 1993 तक दो साल कम्पलीट्ली उनको डेडिकेट किये गए, हंदुस्तानी हुकोमत ने, कि उनके जो टीचिंग्स हैं, उनको पुरे कॉलेज, स्कूल्स, युनिवर्स्टी में लाया जाए, चल रहा है, काम चल रहा है, लेकिन अभी ग्रास बूट लेवल पर उतना काम नहीं हो रहा है, जितना होना चाहिए, जी सर, इसके अलावा हमें बताएगा कि उनके क्या आरणाओ, नहीं में अमें अड़ने क्या करते हैं, प्रूब्स, उनके कंट्रीश को में है, छी समाज रहा है काम बस्ताओ, जी सर, प्रूब्स, इतना है defined in the Bible, जी समल में टीचिंग confess तुर्व एवरी नेशन, आज कश्मिरी मैं कहूंगा, तब तक हम पूरे मिलक के साथ नहीं कर सकते हैं जब तक हम एड्यकेशनली उनके साथ मैच नहीं पर साथ मैच सही है. So, education मैं उनका सबसे बड़ा contribution है, उन्होंने in institutions, कोलेज खोलें, उनने universities खोलें. सिर्फ और सिर्फ ये चीज़ देखकर कि धलित समाज को बाकी युनिवर्सिटीज में बाकी स्कूल में मौका नहीं मिलता है तो वैसे ही हमारे लोकल कितने स्कूल है, कितनी युनिवर्सिटीज है जब तक हम उनमें पढ़ाई के लिए हत्यारों से जीत जाएं जंग वो होती है, जिसमें आपके पास शौर हो जिसमें आपके पास वो आइडियाज हो और बड़ी अच्छी बात यह है कि आज हम देख रहे हैं, जो हमारी खासके नौजवान पोध है, अलहमदोलिल्ला, वो पड़ी लिखी है और जिस कौम के नौजवान पड़े लिखे हों, सुलजे हों, उस कौम को तरक्य करने से कोई नहीं रोक सकता है सजाद साब आपके साथ बात चीत का सेसरा जारी रहेगा, इस प्रोग्राम को चुँके आप देखते भी हैं, मतवातर अखबारात की सरके इस प्रोग्राम के एक बहूत ही एहम हिसा है और अखबारात की सरकियों का वक्त हो रहा है आज आप भी जल्दी निकले हैं गर से तो आपने भी आज की अघबारात का fax किया नहीं हो तो फटा फट हम आज की अखबारात से आला सतही जाइजा मीटिंग, कौमी सलामती के मुशीर अजीद टौल लेपनिन गौर्णनर मनोज सिना और आला हुकाम के शरकत जमूर कश्मिर की सलामती सुरत हाल और अवामी अप्रोच पर इजारियत बनान जी-20 सियाथी वरकिंग कमीटी, मीटिंग की तैयारियों, मजमूरी सुकेर्टी सुरत हाल और जारी तरकियाती अमल बश्मूल स्मार्ट स्टी प्रोजेक्ट की तकमील का जाइजा अवामी राबता मुहिम को हर स्टा पर फाल रखें आम लोगों की बदलाव के रवाँ अमल में हिसादारी और शरकतदारी अमन और एत्माद के लिए लाजमी अमिच्छा और एक सुर्खी जंगलों की हिफादत माहुलियात को आलोगी से बचाने और शजरकारी के लिए मरकजी हकूमत का बड़ा फैसला जमू कश्मीर को 272 करोड रुपे का पैकेज फरहम करने का इलान और एक सुर्खी से अकबार की मौज़दा मरकजी हकूमत तालीम यापता नौजवानों को रोजगार फरहम करने की खातर कोशा मरकजी वजीर बचली जी मेर बास है अंग्रेजी रोजनामा इस पे खबर शाय हुई है और दो अकबार की सुर्खी सुनिये का दो हजार पचीश तक जमु कश्मीर को आलमी स्था पर अहम सियाहती मकाम बनाने की पांच साले जामा हिकमत अमली तयार मेकम सियाहत को हर साल दो हजार करोड की सरमाया कारी और पच्चास हजार लोगों के लिए रोजगार की मौगए पाइदा करने की तवक्व सियाहों के लिए नए राहत रसानी एक्दामात सुधेश दर्शन की सुधेश दर्शन दो के तहत नए नुक्ते नजर पर मवनी प्लान मरकजी वजारत सियाहत को पेश जी अगली सुर्की अर्दो रोजगारनर की बेसाखी पर मुबार्ग बाद और एक बहुत ही खुशाएंद गदम जो की डिर्क्टरेट अब स्कॉल एजुकेशन कश्मीर की जानिब से उठाया गया है सुर्की सुने गए इस हवाले से मेरे बास है आखरी अर्दो रोजणामा इस पर एक खबर शाय हुई है जमू सरी नगर कोमी शाहरा पर दो तरफा ट्राफिक जारी जी और आखरी अखबार की सुनियेगा जम्हत अलविदा और शब गदर के सिलसले में दरगा हजरत बल जाने के लिए ट्राफिक प्लान ये थी अखबारात की सुर्खियां जो आप तक पहुची और इस सिग्मेंट का आप एंतजार करते भी हैं जिस तरह में आर्ज कर रहा था आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं बियार अमबेदकर डॉक्र बियार अमबेदकर साहब की जिन्दगी उनके कारणामों के हवाले से क्योंकि आज जो है अमबेदकर जैनती मुल्क भर में मनाई जाती है तो हम इस अजीम शक्सियत के बारे में बात कर रहे हैं इनके कारणामों के हवाले से बात कर रहे हैं हमें यह बताईएगा कि जब हम उस कंट्रिबुशन को मदे नज़र रखते हैं जो कानून के फील्ड में उन्होंने कंट्रिबुट किया है आप च्की कानून के अपने पढ़ाई की है तो क्या ये सिल्बस का भी हिस्सा है कहीं पर जो आपने किताबे पढ़ी हैं कानून की उसमें भी कोई ऐसे टॉपिक्स हैं कोई ऐसे लिसंस हैं जिन से आपको ऐसे वो लोग जुनोंने हमारे कानून में वड़ा कंट्रीबूट किया है, हमारे जो क्या कहते हैं इसे कंट्रीबूट किया है, उनके कंट्रीबूशन का भी जिक्रा आता है? बिल्कुल, जब हम कानून की तालीम हासल करते हैं, चाहे B.A.L.L.B. हो या L.L.B. नॉर्नल कोर्स हो, तो उसमें लीगल एथिक्स, लीगल लेमिनरीज की बाते, किसने क्या कंट्रिब्यूट किया, जूरिस्पूडिन्स में किसने किसका क्या कंट्रिबूशन है, तो उसमें जब हिंदुस्तानी किसी शक्स की बात होती है, तो डॉक्टर बियार अमबेदकर का नाम सबसे आला हूँ, क्योंकि डॉक्टर बियार अमबेदकर को फादर आफ इंडियन कॉनस्टूशन से रहा जाता है, नॉट आनली वो ड्राफ्ट जो कमीटी थी, जिसने आईने चेर्मेन थे, बट उनको वजीर कानून वा इंसाफ किसी ऐसे शक्स को जो लोकल महराश्वा में थे, उनको यहां से ही कॉंग्रस के सदर उस वक्त पंडित जवाईला नहरू, जो पहले चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर आफ दे कंट्री थे, उन्होंने उनको जाती तोर पर रिक्वेस्ट करके बोला कि आप ही वजीरी कानून वा इंसाफ है, तो उन्होंने वो एकसप्ट किया, दो साल लगे, उन्ही सो सेंतालीस से, उन्ही सो अनचास तक, वो पूरी ड्राफ्ट कमीटी को, तो उन्ही सो पचास में फिर, कानस्ट्टूशन या आईने हिं जिसको बोला जाता है, तो वो लोगों के नाम किया गया, तो अगर देखा जाए, उन्होंने कुछ किताबे भी लिखी, जाती तोर पर, उसमें ज्यादा यही अन्टचाबिलिटी और कास्ट सिजम को बड़ा टार्गेट किया गया था, क्यूंकि हिंदुस्तान में, वो बह कितना भी इसको कम किया जाए, यह बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, लेकिन उनका कंट्रिबूशन अगर नहीं होता, तो शायद हिंदुस्तान में कास्ट सिस्टम पे बहुत सारे तनाज़ात होते हैं, तो बहुत हद तक अगर जो तनाज़ात कम हुए हैं, तो उ मुलक की खुबियों और खुस्सियात में एक बड़ी खुबी यह है, कि यहां मुक्तरिफ अकाइद के साथ वाबस्ता लोग हैं, और सभी लोग एक दूसरे के साथ जिन्दगे गुजर बसर कर रहे हैं, इत्मनान से, सुकून से, और एक दूसरे के रिलिजिस सेंटिमेंट का इतराम करते हैं, जिसकी बड़ी जरूरраж भी है और इसका सारा कही न कहीं ऐसी श्खसियात को जाता है, जिνके बारे में आज हम बात कर रहे हैं, आज मुल्क बर में बेसाखी का तहवार भी मनाया जा रहा है, अलाकि यह तहार तो मुल्क के हर हिस्थे में, हर रrio City में, हर किमिंबर हैं गूरद्वारह प्रभन्दक कमीटी स्निंगर के हलू अजो अधाब जी अधाब जी साथ चिसरखाल बेसाकी बहुत बहुत मुबार्ट है आप सबकों मुबारिक आज के मुकदस दिन हम खालसाताचाटन धि वसु आज हम सब मना रहे हैंब सब को उसकी बहुत बहुत मुबारिक हो बहुत शुक्रिया जी बहुत शुक्रिया हम जब आज प्रोग्राम के आगाज में बेसाखी का जिक्र कर रहे थे हमने अपने नाजरीन को इस दिन की मुवारग वादी तो दी लेकिन हमने वादा किया था अपने देखने वालों से कि इस दिन के पस्मन्जर के बारे में इस दिन का जो मजभी पस्मन्जर है समाजी पस्मन्जर है उस बारे में हम किसी एक्सपर्ट से दर्खास भी करेंगे कि वो आप तक जानकारिया पहुचाएंगे तो हमें बताईएगा कि यह जो यह तहवार मनाया जाता है इस तहवार की बड़ी एहमियत है इस तहवार का पसे मन्ज़र क्या है मजहभी तार और समाजी तार खालसा साजना धिवस एक मिशन था जो गुरू नानिक देव जी ने जिसका आगाज किया और जिसको 1699 की बिसाखी पार तेरा अपरेल को गुरू गोबिन सिंग जी ने अनानदपुर साहिब पे इस मिशन को मकंबल की गुरू नानिक देव जी ने जिस मिशन की बनियाद रखी थी और वो मिशन था कि एक ऐसे इनसान की बंतर को दुनिया के सामने लाना है जो सच, हक और इनसाफ पे अपना अपनी जिन्दगी जो है वो गुजारता तो गुरू नानिक देव जी से चलते हुए ये रुहानियत का सफर जो है मुक्तिर पड़ाओं से गुजरता हुआ ये आगे बढ़ता हुआ क्योंकि बीच में गुरू नानिक देव जी के बाद दस गुरू साहिब थे उसके बाद गुरू गोबिन सिंग जी ने इसको मुकंबल किया गुरू भी अनान्दपुरु साहिब के उस मुकाम पे जहां उनूने तेरा अपरेल की सुबा तो एक बहुत मड़े एकाच में जहां हजारों लोग पहुँचे हुए थी और वहां जाके उनूने पाँच सिर की मांग अब ये जो पंसेप्स था ये गुरू नानिक देशी का था जे तो प्रेम खिलन का चाओ सिर्टर्तली गली मेरी आओ अगर आपको रूहानियत की जिन्दगी गुजारनी है तो ये चनोती है एक चलेंज है आपको सिर्टरी पे रख के सामने आना होगा तो इसी कॉ को आगे अमली तोर से दुनिया के सामने लाने के लिए ऐसे इनसान की बंतर को पुक्ता करने के लिए गुरू गोबिन सिंग्जी ने पांच शिरू की मांग की अब यहाँ जो आपने कहा कि समाजी तोर पे मजबी अब हमारे समाजी तोर पे इसका क्या आज एहमियत है कि अच्छ लोग जो सामने आए जिन्हों ने कहा हम गुरू जी आपके सामने सिर देंगे। सब पहले जो था वो था देया राम। जिसमें सिर पेश किया वो लहूर का रहने वाला था। वो बिजनस तबके से तालुक रखता था। जी। और दूसरा जो था धरमदास। वो कि के महमान जी ने फरमाया कि एक लवर काश से वाबस्ता था। और एक सा भाई हिमत लांगरी जो कोक था। ये जगना पुरी उडी सा का था। और भाई था ये बिदर आंधरा परदेश के थी। अब मुक्तलिफ जातू से तालुक रखने वाले लोग सामने आए जिसमें जो इनेक्विल्टी है ना बराबरी है इसको पुक्ता तोर से हिंदोस्तान में काइम किया जाए और सच हक इनसाफ पे अधायत जो जिन्दगी हो उसको एंशूर करने के लिए गुर गोबिन सिंग जी ने ये कदम उठाया और ये भी साथ में ताकीद कर दी कि हमें एक उस जिसको हम मुगतलब जबानों में अला कहते हैं परमेशों कहते हैं बहुत मुगतलब नामों उसे पुकारते हैं उस पे एक तो हमारा अकीदा होना चाहिए दूसरा नाम जपो बांट चको और किर्द करो सबसे पहले महनत करो और डोनेट करो जो जूरूरत मंद लोग है उन क्योंकि मुक्तिलिफ धर्मूं का जातूं का एक कॉलेक्शन है इसमें वो जो नाबराबरी वाला कंसेप्ट उसको खतम करने के लिए और एक नेशलिजम की भावना हमारे दिलू में बरने के लिए गुरुब बिन्सिंग जी ने आज के दिन उस खाल्सा को संसार के सामने दु लाकि वो एक उंची एक लाकोई कद्रूं कीम्ति वाला इनसान बनके दुनिया के सामने आये और दुनिया के इक्वेर्टी के लिए बराबरी के लिए और तरक्की के लिए वो कद्रू कीमतू के साथ लेफ होके अपना जब जिन्दगी गुजारेगा तो समाज के लिए एक बहुत ही सुनहरा मौका होगा कि संसार में जितने भी लोग हैं वो हक, इंसाफ और सच पे अपनी जिन्दगी को गुजारने का तहिया करेंगे, एक हलफ ले लेंगे, ये एक ओथ हफ ऐलिगेशन का दिन है, जब हमने ओथ हफ ऐलिगेशन लिया, एक हलफ लिया, ये अब हम मेकी की कद्रू कीमतूं से बदी की कद्रू कीमती पर जीत प्रापत करेंगे और संसार में से दुनिया में से बदी को जड़ से उकाड़ के बाहर सेंगे, सिंग साब बहुत बहुत बहुत शुक्रिया आपका जिस अंदाज से आपने आज के दिन की एहमियत और गुरू जी की तालीमात के बारे में बात की और किस तरह उनकी तालीमात को अमलाते हुए हम अपनी जिन्दगी में बेहतरी ला सकते हैं, बनलाव ला सकते हैं, जो बुराई का रास्ता है, उसको तरक करके अच्छाई के रास्ते पर चल सकते हैं, आपको बहुत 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 बदाई, बहुत बहुत बदाई, बहुत ब प्रवें उनकी तालीमात को अपनाएं अमलाएं ताकि हमारी जिन्धकी खुबसुरत बने, नासिरिफ हमारी जिन्धकी भी छो कुछ उन्हें अमली तोर करके दिखाया, उसको फालो करते हुए जिस किसम का सिस्टम अभी है जिस किसम का निजाम अभी चल रहा है किस तरह उसे बेहतर बनाया जा सकता है और किस तरह हम अपनी जिन्दगी में बना ला सकते हैं जी अगर हम देखेंगे अम्बेद कर सहाब का कॉंसेप्ट अफ डेमोक्रेसी क्या था इट वस नॉट बेस्ट ऑन हेट्रेड यह नफरत पर बिना मतलब बेस्ट नहीं था जो आजकल हम एक दूसरे को नीचा दिखाना चाते हैं चाहे पोलिटिकली हो सोशली हो एकनॉमिकली हो मेरे पास बड़ी गाड़ी है आप दूसरे को छोटी गाड़ी है तो ये बहुत छोटी छोटी चीज़े है जो उनुने बड़े ही डिटेल के साथ बड़े ही वाज़ तोर पर कही कि ये सब जो के इस्लामिक कॉंसेप्ट भी है ये सब एक दोखा है कुछ दिन के लिए आपके पास दौलत रहेगी शुहरत रहेगी रुदबा रहेगा देखे स कोई भी जो हैस्ट प्लेस होता है जुडिशियरी में वो एक जज़ का होता है तो बहुत अजील पोस्ट होता है अड़ दे इंड जज़ भी रिटायर होता है फिर वो भी एक आम शहरी की तरफ नाथिग लास्ट इस नाथिं लास्ट अब उनका जो कांसेप्ट था वो कोई जगा नहीं थी, कोई खुन खराबी की जगा नहीं थी, कोई मारदार की जगा नहीं थी, और दूसरा, उन्होंने कॉनस्टूशन जब दिया, अब इस सब की बागदोड जजु के हाथ में है, जज is what, what judge says is law, how he interprets constitution is the actual law, right, so हमारे जज सहबान, जाहे वो रियास्ती तोर पर हो या मुल्की सता पर इस प्रीम कोट या हाई कोट में, तो आज तक, और इंचाला आगे भी, constitution को बहुत ही explain किया, though there was a time, जब कुछ जज सहबान ने article 32 को कर्ब करनी की कोशिश की, या emergency के वक्त, बोला गया कि constitution में ऐसे लुगात है, जिन को हटाने की जरुरत है, लेकन at the end of the day, जब डॉक्टर सहब की तालीमात देखी गई, what is the aim and object, theme क्या था, नियत क्या थी, इस provision को रखने के लिए, एक standard रखने के लिए, जैसे 32 मैंने बोला, रिड जूरुजिक्शन आफ सुप्रीम कोट, चाहे वो हैबियस कॉर्पस हो, कोवरेंट हो, प्रोहिबिशन हो, जैसाहिबान अभी तक उस अलम को पगड़े हुए हैं, और माशालला हमारे रियास्ती हाई कोट में, जितने भी जैसाहिबान आए हैं, आपने देखा होगा, पॉब्लिक इंटरस्ट लिटिकेशन में, या बाकी सब मामलात में, जो भी कॉनस्टूशनल स्टेंडार्ड्स हैं, उनको बाइज़त तोर पर, बाअमली तोर पर, बहुत अच्छे तरीके से, सलीके से रखा गया है, और वकीलों पर भी कुछ जिम्मदारी आइद है, बिल करें, बहुत गरीब लोग होते हैं, जो अफोर नहीं कर सकते हैं, बिकल्स जेस्टस तोड़े कोस्ट्स यू मने, आज अच्छे वकील के पास जाएंगे, तो ही विल देफिनिटली चार्ज मच्छ, बट देरार मैं खुद की बात ही नहीं करूंगा, तो मैं खुद की बात ह तो वैसे ही कौनस्टूशन ने ही डिस्टिक लीगल सर्विसे अथार्टी रखी है, जो हर एक तासील में है, जिला में है, डिस्टिक में है, स्टेट में है, जो कि ग्रासरूट लेवल पर छोटे छोटे जो अधना से लोग हैं, जो अभी जहनी तोर पर या एक्स्पूजर उनको पता नहीं है कि उनके हुकूक क्या है, तो उनको वो लोग या वकील इंडिजुवली या जैज साहिबान या दूरदर्शन, दूरदर्शन में तो कानून और इंसाफ का एक प्रोग्राम बहुत अच्छा आता है, जिसे बड़े ही लोग कानूनी मश्वरे काफी आज के मौजव है, तो कारणा मुझे तहरीक लेकर लेकर कोशिश करनी चाहिए, बिल्कुल मशल रह लेनी है, उनकी जो कंट्रिबूशन है, उनको देखकर जितना हम से हो सके, इंडिजुवल लेवल पर, अज़र साब अपने लेवल पर, मैडम अपने लेवल पर, मैं अप के हुकुक क्या है, क्या सेफगार करता है, तो present day and that day when constitution was draft, there is lot of change, we need to reform it, we need to evolve it, but basic theme तो वही रहेगी, तो वही रहेगी, तो वही रहेगी, जैसे fundamental rights है, जैसे directive principles है, तो वही रहेगी, लेकिन अब, with modern times, उनको refine किया जाता है, उनको रिफाइन किया जाता है, उनको रिफाइ So insha Allah, वैसा हो रहा है, तो अगर जाती तोर पर मुझसे पूछा जाए, I am not 100% satisfied that amendments are not happening to the way they should happen, but हो रही है, maybe हो जाएंगी, बाकी कानून जहां पर लगता है, उनको कि नहीं हो रहा है, executive या administration या legislature नहीं कर रहा है, कानून स्टेप्स है, जैस साहबान आते हैं, sumo to cognizance लेते ह नहीं, इस कानून का क्यों नहीं हो रहा है, इस कानून का refinement क्यों नहीं हो रहा है, CPC आगे क्यों नहीं बढ़ रहा है, जैसे women's rights, पहले definition of rape एक ती, आज definition of rape different हो गए, वो evolution है, वैसे ही compensation, motor compensation, पहले उसमें एक लगा आते है, आज कल कानून बदल गया है, तो with changing times, our laws also need change, ल अपने दी है, वो तो से, वो तो रहेगी से, जी सर, इसमें बिलकुल भी शक नहीं है कि उनका काफी स्यादा contribution रहा है, हमारे constitution में, या overall हमारी society की बात की जाए, तो हमें ये भी बताएगा कि उनका क्या role रहा as a social reformer, अगर society की बात करें, देखिए अगर social reformist की बात करेंगे जो हमारे land laws है, तो उनमें बड़ा एहम role रहा है, अगर मैं कहूंगा कि अगर land to tillers यहां पर दिया गया था, जर इसलहाद जो हम कह रहे हैं, तो basic theme बाबा साब का ही था, बाबा साब ने कहा जितने भी हमारे farmers around the country है, उनको आप leaves पर खाली जमीने दीजिए, ताकि एक तो ज जमीन भी उप जाओ हो, जमीन से भी प्रडूस निकले, और एक किसान भी बेकार ने का भी आतमाम हो, तो यह basic theme था, उनका यह था कि taxation, taxation slabs जो है, basic taxation slabs उन्ही की दी हुई है, कि below particular level उनको tax not मांगा जाए, तो farmer reformist, woman reformist, woman को उन्होंने पार्लमेंट में लाया, उनको बठाया, उनकी reservation set की, schedule caste, schedule tribe तो concept ही नहीं था, जो आज भी आप schedule में देखते हैं, कि यह schedule caste है, यह reservation है, it is just because of, this is the biggest contribution, अगर वो चीज़ नहीं होती, तो the rich would have been richer and poor would have been poorer, तो caste system से आप अबहर ही नहीं पाते हैं, आज आप देखते हैं, I don't believe in caste system personally, आज आप देखते हैं के IPS officer या IS officer, irrespective of caste, whether he is Brahman or he is non-Brahman, whether he is Sayyid or he is non-Sayyid, so he holds the position, so this is, यह contribution आप मेजर ही नहीं कर पाओ के, यह कितना बड़ा contribution है, especially in the polity like India, wherein there are so many things to discuss, wherein there are so many things to see in our future, so contradictions are bound to happen, देखिए होता है, हर एक मुलक, हर एक कौम में ऐसी चीज़े होती है कि आप aim and objective 100% नहीं कर बाते हों, लेकिन जितना बीमराव साहब के teaching से, जितना उनके personal contribution से हुआ है, उतना शायद ही हंदुस्तान के किसी हुकुमरान ने, शायद ही किसी educationist ने, शायद ही किसी torch bearer ने, इत क्योंकि last days he has converted to buddhism, last days में उन्होंने buddhism भी क्यों convert किया, उनको लगा कि जो वो मजभ प्रोफेस करते हैं, जो प्रैक्टिस करते हैं, उसमें भी फिर यहाँ पर कहीं ने कहीं, एक caste-sism है, और आज भी उनकी birth anniversary नहीं, death anniversary भी मनाई जाती है माराश्टा में, तो वो नहीं दून दाम से मनाई जाती है, in buddhism वो कहते हैं, उन्होंना जी मोक्ष प्राप्त किया, salivation अचीव की, तो, that way he was not an orthodox person, who used to stuck, नहीं मुझे जी इस पर रहना है, he was always, you know, reforming himself also, his thought process was the right, and that is the biggest contribution in Indian polity, in Indian constitutional history, as well as, in Indian academics, अगर देखा जाएँ, not only economy, not only constitution, he has laid emphasis on everything, especially अगर आप उनकी बुक पढ़ोगे, तो उसमें दिखाया गया है, एक तस्वीर कीची गई है, कि कास्तिसम को कैसे society से देरे देरे करके बाहर निकाला जाए, I have personally read that, बड़ी खूबसूरत किताब है, what is the title of that book? There are three books which he has written, three books which he has written, one is annihilation of caste, annihilation of caste, दूसरा है untouchables, और तीसरा है बुद्दा और कालमाइक्स, वो उनकी लास्ट बुक थे, जी सर, इसके अलावा उन्होंने लेबर तबके के लिए भी काफी काम किया, उस टाइम पे, you know, he reduced working hours from 14 to 8 hours, what about that? Yes, basically, basically, as I said before, they gave a party, which is the Labour Party, which is the name of the Labour Party. So, they had to say that, as it was a bonded labour system, when Britishers take aliens as labourers, there were no working hours. So, in 1930s, they had a very big role that Britishers had to accept that there should be some standards for even labourers. ये भेगारी नहीं है, जब मर्जी, जितना मर्जी कराओं, उनको हफते में एक दिन की लीव भी रखी गई, उनको annulments दिये गए, overtime कोई करता है, तो it was all because of the revolution that was created by Dr. B. Mr. Amitkar. आपके हवाले से, और इनका रूल है, जब आपकी बाते सुन रहे हैं कहीं हमारे नوجवान दो से एक inspiration मिलती है, कि जिस COVID को अनुने तर्तिय से तज़ाया है उनकी मदद से सियार हुआ है, उस COVID की बात करने वाले, उस कान स्चूशन को follow कराने वाले या उसके नक्ते नजर से जो कवानीन है, उन कवानीन की बात करने वाले हम भी कोर्ट में बने यानि कि मैं बात कर रहा हूं उन नौजवानों की जो इस फील को इस प्रफिशन को इक्तियार करना चाहते हैं जदीदार में हम देखते हैं अक्सर फील्ड में सिचुरेशन पाई जा रही है लेकिन वो दोस्त जो चाहते हैं कि कानून की पढ़ाई करें और इसको अपनी जिनगी का हिस्सा बनाएं उनके लिए आपका पैगाम क्या है आपकी मेसेज क्या है देखिये साब जाती तोर पर कहूंगा कि मेरा कोई लीगल बैगरेंड था नहीं मेरा कानून की पढ़ाई करके उसको कोई सरकारी नोकरी नहीं दूननी है तो वो जॉइन कर सकता है अज एड़ोकेट अज लॉयर और मैं सदाकत बता रहा हूं कि अगर आप मेहनत करोगे वालदान की दूआ आपके साथ होगी आपकी फैमिली आपके साथ होगी वकील का दिमाग बिलकुल फ्री होना चाहिए वकील बेहाइंड दा बैक अगर के तनाजर में उलजा रहा है तो वो कुछ नहीं कर पाएगा और बाकी अल्ला का साथ होना चाहिए तो कोई बड़ी मुश्किल नहीं है कि आप बहुत अच्छा मकाम इसादी तोर पर देखिए लॉयर नॉट अनली फिनांशली स्टेबलाइस इंसल्फ ही स्टेबलाइस सो मनी पीपल आराउंड एंड हमारे प्रफेशन में अभी दिर इस लॉट अव डर्थ मैं खुद एक ताल बहु हुँ मैंने अभी तक कुछ हासल नहीं किया इंशालला वालदान की दुआ रही तो इंशालला आगे बढ़ूंगा ज़रूर कोशिश में हूं लेकिन नए स्टूडेंट्स जितने भी है लेकिए दिर इस नो शॉर्ट कट ट्यूर सकस्स आप पोड़ियां चड़ते हैं एक दो ती करना चाहते हैं मैं कहता हूं कि डेडिकेशन ऑनस्टी माबाप की दुआ यह बहुत ज़रूर अगर देखिए हुदीश कुछी भी है कि वालदें एस्पेशली वालद की दुआ या बदुआ कभी मुस्तरद नहीं जाते हैं अगर मा के कदमों के नीचे जननत है तो जननत का आशिरवाद और आपकी वाइफ जैसा कि मेरी वाइफ का बड़ा कंट्रिबूशन है मैं ब्रदर शिस्टर जो मेरे इमिडेट रलेशन से उनका बड़ा कंट्रिबूशन है जननों ने मुझे वो लिवरिज दी क्योंकि पहले येर्स में आपको बारा बारा गंटे काम करना तो जुहीं आप फिर आगे आगे बढ़ते हैं तो वो वर्किंग अवर्स बढ़ जाते हैं लेकिन आप गर में फिर एड़ाप्ट अबिलिटी हो जाते हैं पहले तो माइवाइफ यूज तो ये ना कम्प्लेंग कि मतलब मैंने आप शुराइब किया है आप लेकिन लेकिन उसके बाद माई पैरेंट्स पहले दिन से समझते थे तो बाद में मेरी जावजा भी समझते हैं क्योंकि बच्चे भी इगनोर होते हैं बहुत सारी चीज़े इसमें होती है ये पहले पहले हो जाता है फिर फिर फिंग्स गट गोई लेकिन जो डेडिकेशन हर एक तालब इ प्रवर्दिगार से दुआ करते हैं वी वी शुबरस्ट अफ लग बहुत शुक्रिया सजाथ साब तश्रीफावर होने के लिए और आज की इस खाजने के मौके पर बहुत सारी एहम जानकारिया हमारे साथ शेयर करेंगे तो और एक महमार शख्सित के साथ हम हाजर हो जाए बच्चों को डे सारा प्यार बज़र्गों और खावातिन का एक्तराम और इकराम मुझे और हमारे को दे इजास्त है वे ग्रेजे हैज अध अल्लाहाफ़ आज़ाए